मैं आप लोगों से एक विनम्र निवेदन करूँगा कि इस वीडियो को आप लोग पूरा देखिए, उसके बाद मन करे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, नहीं मन करे तो सब्सक्राइब किए भी होंगे तो अनसब्सक्राइब कर दीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि मेरा आप लोगों के साथ कोई लाभ और हानि का रिश्ता नहीं है। मैं बस इतना चाहता हूँ कि आपका नुकसान ना हो। अगर आपका नुकसान नहीं होगा तो प्रॉफिट आप खुद कमा लेंगे। पहली चीज़ कि आजकल यूट्यूब के ऊपर बहुत सारे पेड ऐड चलाए जा रहे हैं किसी पार्टिकुलर कंपनी के बारे में, जहाँ पे आपको ये कहा जा रहा है कि भैया इस कंपनी को दुबई में बहुत बड़ा ऑर्डर मिला है, इस कंपनी का रेवेन्यू बहुत तेज़ी से बढ़ने वाला है, कंपनी का जो नेट इनकम है वो भी बहुत तेज़ी से बढ़ेगा, कंपनी के शेयर के भाव बारह रुपये, तेरह रुपये, पंद्रह रुपये है, अगले तीन महीने में ये शेयर का भाव तीन सौ रुपये को हिट कर जाएगा। तो सबसे पहले चीज़ आपको ये देखना है कि भैया कंपनी इतनी अच्छी है, सारे चीज़ें इतने अच्छे हैं, तो भैया कंपनी अपने शेयर के ऐड क्यों चला रही है, वो भी अपने पैसे खर्च करके। कोई न्यूज़ वाला चलाएगा ना कि कोई यूट्यूब चैनल चलाएगा? किसी भी यूट्यूब चैनल से अगर कोई भी ऐसा पेड ऐड आपको देखने को मिलता है जिसमें किसी कंपनी की अच्छी चीज़ें आपको बताई जा रही है, उस कंपनी का शेयर अगर आपके पास है तो सबसे पहली चीज़ तो ये कि आप उस कंपनी के भीतर अगर अपने प्रॉफिट बुकिंग टाइम टाइम पे नहीं करेंगे तो आपका वही हाल होगा जो एम्पावर इंडिया के शेयर में शेयर होल्डरों का हुआ था। फिर आपके शेयर को खरीदने वाला कोई नहीं मिलेगा जिस दिन ऑपरेटर बेचेंगे। और जिस कंपनी के बहुत बड़े बड़े चर्चे आपको सुनने को मिल रहे हैं ना, उस कंपनी का नाम है nyssa corporation लिमिटेड। मैं आपको एक चीज़ दिखा रहा हूँ, आप स्क्रीन के ऊपर देख पा रहे होंगे जिस कंपनी के बारे में मैं बात कर रहा हूँ और जिस ऐड की मैं बात कर रहा हूँ। nyssa corporation के बारे में अगर हम लोग जानें तो बहुत बड़ी कंपनी नहीं है, अड़तालीस करोड़ ही इसकी मार्केट कैप है। तो आप समझ सकते हैं कि छोटा मोटा ऑपरेटर भी इसको बहुत अच्छे तरीके से ऑपरेट कर सकता है, जहाँ पे आप जैसे मामूली और छोटे निवेशक फंस सकते हैं। तो वहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा सतर्क रहने की ज़रूरत है। देखिए, nyssa corporation लिमिटेड अगर इतनी अच्छी कंपनी रहती ना, बाकी कंपनियों के साथ में अगर कॉम्पीट कर पाती तो कभी अपने ऐड नहीं चलाती। आपने कभी देखा है क्या अच्छी कंपनियों के ऐड चलते हुए कि रिलायंस कंपनी का शेयर है बहुत अच्छा है, इतने टारगेट को हिट करने वाला है, उसके पेड ऐड चल रहे हैं? नहीं देखा होगा आपने। कभी T C S I T C के शेयर के ऐड चलते हुए कभी देखे हैं आपने यूट्यूब चैनल के ऊपर कि कोई पार्टिकुलर चैनल किसी कंपनी के बारे में सिर्फ अच्छी अच्छी चीज़ें बता रहा है कि आप शेयर खरीद लो खरीद लो कर रहा है? नहीं कर रहा होगा। वही चीज़ यहाँ आप देखेंगे कि इस कंपनी के भीतर अगर आप सेल्स ग्रोथ रेट देखें, प्रॉफिट ग्रोथ रेट देखें, प्रमोटर के स्टेक देखें, तो बहुत ज़्यादा मन में शंका पैदा कर देती है ये कंपनी। पहली चीज़ तो इन्वेस्टमेंट करने के लायक ही नहीं है। इतनी छोटी कंपनी में कौन निवेश करेगा भाई, इतना रिस्क कौन लेगा। चलिए मान लिए कि आप हर्षद मेहता के बहुत बड़े अनुयायी हैं, रिस्क है तो रिस्क है, आप इस थ्योरी पे चलते हैं। लेकिन यहाँ पे तो कंपनी का सेल्स ग्रोथ रेट भी तो नहीं है ना, प्रॉफिट ग्रोथ रेट भी नहीं है। वैल्यू इन्वेस्टर है तो आप उसके इंट्रिंसिक वैल्यू से नीचे में इन्वेस्ट करेंगे। यहाँ पे इंट्रिंसिक वैल्यू की अगर बात में चल रही है तो बता दूँ, मात्र सत्रह पैसे इसकी इंट्रिंसिक वैल्यू है और शेयर के बाद जिस पे ये ट्रेड कर रहा है आज वो सोलह रुपये पंद्रह पैसे है। इतना एक्सपेंसिव वैल्यूएशन पे शेयर लेने का कोई मतलब बनता नहीं है। दूसरी चीज़ कि कंपनी इतने बड़े प्रोजेक्ट पे काम करने जा रही है तो कंपनी के शेयर होल्डिंग पैटर्न अगर आप देखेंगे तो कंपनी के प्रमोटर के स्टेक कब थे? जुलाई से पहले बाद में जब सितंबर 2023 का क्वार्टर आया था उस समय भी 26 प्रतिशत के स्टेक थे और जून 2024 क्वार्टर का जब रिजल्ट आया तब भी उतने ही है। प्रमोटर को कोई मतलब नहीं है, जो था वही है, एक प्रतिशत के भी स्टेक नहीं बढ़े हैं प्रमोटर के। लेकिन रिटेल निवेशक इसमें दबा के खरीद रहे हैं। इसमें कोई छोटा इंस्टीट्यूशन है एक दो जो कि बेच रहे हैं और रिटेल निवेशक बहुत दबा के खरीद रहे हैं। तो रिटेल निवेशक सावधान हो जाओ भाई, आपको बचाने वाला कोई नहीं है इसके भीतर, ना ही म्यूचुअल फंड है, ना ही डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन है, ना ही फॉरेन इंस्टीट्यूशन है। जो सबसे ज़्यादा जानकारी रखते हैं, जो सबसे ज़्यादा कैपिटल लेके बैठे हैं, उनको कोई मतलब नहीं है इस कंपनी से। तो आप अगर बहुत ज़्यादा सलमान खान बनेंगे, अमिताभ बच्चन बनेंगे शेयर मार्केट के, तो भैया कंगाली के दौर में चले जाएंगे। और आप भी हमेशा यही बोलेंगे कि शेयर मार्केट भैया होता है जुआ। तो जुआ आप खुद खेल रहे हैं, ऐसे ऐड को देख के पैसे लगा रहे हैं, ऐसे ऐड को देख के पैसे ना लगाएं। कोशिश करें कि वैल्यू इन्वेस्टिंग करें, अच्छे से एनालिसिस करें, अपने वित्तीय सलाहकार से परामर्श ले लें, उसके बाद पैसे डालें। सिर्फ किसी इन्फ्लुएंसर को सुन के कि ये शेयर बहुत अच्छा है, यहाँ प्रोजेक्ट मिल रहा है, वहाँ प्रोजेक्ट मिल रहा है, पैसे एक रुपये डालने की भी ज़रूरत नहीं है। और पहले से अगर खरीद के बैठे हुए हैं तो आप एक काम जरूर कीजिएगा कि जब भी पंद्रह प्रतिशत बीस प्रतिशत का जब मुनाफा हो जाता है तो भैया सौदे काट के निकल जाइए और फिर देखिए कि माहौल कैसा है। माहौल बढ़िया अगर कभी दिख रहा है फिर उन्हीं कैपिटल के साथ घुसिए जो आपका डूब जाता है, तो आपको बहुत ज़्यादा चिंता ना करनी पड़े। ठीक है, मुझे लगता है कि आपको बातें समझ में आ गई होगी। बातें अच्छी लग गई हो, समझ में आ गई हो तो सब्सक्राइब आप कर लीजिएगा, नहीं करेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, बस नुकसान अपना मत कराइएगा ऐसी कंपनियों के भीतर। बाकी धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।